हाँ तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel daily exam update में। आज हम बात करने वाले हैं tonk में जो vacancy निकली है उसके बारे में। तो राजस्थान के tonk जिले में जो ये vacancy निकली है उसके लिए लास्ट डेट है 11 मई, लास्ट डेट है इसके लिए। तो 11 तारीख से पहले पहले आपको अप्लाई करना है। आपको जानकारी के लिए बता दूं, यह जो vacancy निकली है यह एक संविदा आधारित जॉब है जिसके अंदर आपको एक साल के लिए जॉब मिलेगी। एक साल से पहले यदि कोई गवर्नमेंट स्टाफ आता है, परमानेंट स्टाफ आता है, तो आपको पहले भी हटाया जा सकता है। अब बात करते हैं vacancy में कितने पद है, कौन-कौन से पदों के लिए क्या-क्या योग्यता चाहिएगी, उसके बारे में डिटेल से बात करते हैं। tonk जिले के अंदर चिकित्सा अधिकारी के नौ पद है, एएनएम के बावन पद है, lab टेक्नीशियन के चौबीस पद है और फार्मासिस्ट के सैंतालीस पद है, जिनके लिए योग्यता की बात करते हैं। इन सभी पदों के लिए जो योग्यता चाहिएगी वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। मेडिकल ऑफिसर के लिए MBBS pg होना चाहिए, एएनएम वालों के लिए ट्वेल्थ के साथ में एएनएम का डिप्लोमा होना चाहिए और आरएनसी में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। लैब टेक्नीशियन के लिए ट्वेल्थ के साथ में dmlt कंप्लीट होनी चाहिए और साथ में राजस्थान पैरामेडिकल काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है। और लास्ट जो पोस्ट है फार्मासिस्ट की पोस्ट, उसके लिए आपको फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन प्लस फार्मेसी की डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। अब सबसे आखिर में बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट बात जो कि इस vacancy से जुड़ी हुई है। इस vacancy के लिए आपको अप्लाई कैसे करना है। इस vacancy के लिए अप्लाई करने के लिए आपको कार्यालय में जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको गूगल पर जाकर गूगल फॉर्म भरना पड़ेगा, वहाँ से आपका फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा, जिसके लिए कोई फीस नहीं है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से आप जाके अप्लाई कर लेना। और आखिर में जो जो अभ्यर्थी चयनित किए जाएंगे उसको W W dot tonk dot Rajasthan dot government dot in website पर बता दिया जाएगा। इन दोनों वेबसाइट और गूगल फॉर्म का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं, गूगल फॉर्म भर सकते हैं और जब रिजल्ट आएगा तो उस वेबसाइट पर जाके आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं। आने वाली नेक्स्ट वैकेंसीज के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें, वीडियो को लाइक करें और भर्ती से जुड़ा कोई कन्फ्यूजन हो तो नीचे कमेंट करके बताएं। Thank you.